स्वाम लीकुम स्टोरेंट्स, वेलकम तो IELM कोलीज वाला कोट ओनलाइं पी क्लासिस, मैसेलफ जहीरादिन बाबर कॉंपर्ट्मेंट आज का जो लेक्चर है वा लेक्चर नमबर 30 है और इस लेक्चर में जो क्वेस्टेन हम कवर करेंगे वो है What is data? Describe different type of data with examples. Data क्या होता है और इसकी different types कौन-कौन सी है तो सबसे पहले data की definition की तरफ चलते हैं, definition क्या है? एक collection of raw facts and figures related to an object is called data data क्या है? किसी भी object से related जो raw facts and figures की collection होती है उसे हम क्या बोलते हैं? data बोलते है जो काम ना किया है, एस definition में object क्या है? इन फ्रफ अफ आत इन कोई पढम है, खियाया है और इसली धर इन फिगर्स क्या होता है? arrow fact and figures वो चीज़ होती है जिस पर अभी कोई काम ना किया गया हो ठीक है उसे हम क्या बोलते हैं रा फेक्ट एंड फिगर मे FL pact बोले हैं उन्परadors एक चारद फिगर इसक्रों डैटा इसकॉलिज कहाँ चाही परपस है अब admission के लिए data की ज़रुवत पड़ती है अब इसमें जो अब्जेक्ट है वो गया student है student का कौन कौन सा data होगा उसके student का address होगा student के mark sheet होगी matter के mark sheet इंटर के mark sheet और इसके बाद address उसका cell number ये सारी information क्या है और इसमें object किया है student है तो ये जो collection है इसे क्या बोलते है डेटा बोलते है इन जर्नल डेटा इस एनी सेट ऑफ क्रेक्टर डेट इस गेडर एंड ट्रांसलेटिड फार्सम परपर्स यूजी अनलेसिस स्पेशली क्या होता है डेटा क्यों कठा किया जाता है अनलेसिस करने के लिए देखें स्टुडेंट एक कोलीज के अंदर जब गोर्मिंट स्कोलर्शिप अनौंस करती है कि हमने 90 प्लस माक्स वालों को लैप्टॉप देने हैं या फिर कोई स्कोलर्शिप देना है तो बैटा है हमने कठा करना है उसमें क्या आएगा स्टुडेंट्स के माक्स आ जाएंगे ठीक है स्टुडेंट्स के माक्स आ जाएंगे तमाम स्टुडेंट्स के माक्स तो यह क्या है यह सारी क्लेक्शन औफ राफ एक्टेंट्स के माक्स तो यह क्या है यह सारी क्लेक्शन औ आहारें स Uhros शॉलो कौण कॉंसी डाटा की ताइप है। स्टूडेंट का सामारे पास निमेरिक डाटा हृता है, टैक्स डाटा है energy राडियो डाटा है कैन इमैरिक डाटा में क्या हूं इक अबलिमस करते हैं? इम्र कोई भी वैलिइक डाटा है तो उसके बाद text data है, text data कौन सा होता है? जैसे कि name वगार हम अपना name लिखते हैं, कोई भी student address लिखते है, तो ये कोई essay लिखते हैं, आप कोई test देते हैं, तो ये किस form में होता है? text data की form में होता है, इसी तरह image data है, image की form में, जब image हो हमारे पास कोई भी, तो उसे हम क्या बोलते हैं image data, image data के अंदर images बगारा आएंगी audio data में कोई wise की सूरत में data होगा और video data में हम कोई video होगी है हमारे पास तो यह क्या है different type of data है, data जब भी होगा इन type में सही होगा Okay students, अब क्या data and information के बारे हम बताया गया है कि type of data कौन कौन सी है Numeric data, text data, image data, audio data and video data देखाँ students numeric data क्या होता है numbers की form में और text data जो simple text होता है हमारा जैसे English में उर्दू में और इसी तरह image data क्या है यह देखें image की form है में इससे हमें पता चलता है यह हमारे पास क्या line है तो यह भी क्या है data की form है पर इसी तरह audio data होता है जैसे कोई voice message आपको send कर रहे है तो वो क्या data किस form में audio form में इसी तरह video form में भी data होता है तो यह student क्या थी type थी type of data अभी तक हम ने जो पढ़ा है वो है define data and the type of data next student यह थे हमारे concept अब देखते हैं जो आपकी जो book है PM series की उसका जो third chapter है third chapter में question number three आज हमने read किया है यह question क्या था what is data describe different type of data with examples तो सबसे पहले data देखते है data क्या होता है a collection of raw facts and figures related to an object is called data an object may be a person student or organization or any other thing data is collected for specific purpose type of data क्या है there are different type of data used in data communication system different type of data are as follows अब दो बैटा की कौन-कौन से type होती है हमारे पास first है numeric data numeric data में क्या आते है numbers आते है numeric data consists of digits from zero to nine plus भी हो सकते है minus भी हो सकते है ठीक है number plus one plus two minus one minus two mean number जितने भी होंगे वो किसमें आता है numeric data के अंदर आता है the use of the use of plus sign with positive number is optional ठीक है हम zero one two three इसके साथ plus लगाएं या ना लगाएं तो फरक नहीं पढ़ता ठीक है number numeric data can be of integer type or a real type अग जो numeric data होता है इसकी दो टाइप होती है integer data होता है real time data होता है real data होता है integer data क्या होता है जो whole number हमारे होते है positive number होते है जैसे one two three four five six minus one two three यह जितने भी होते हैं इन्हें हम बलते हैं integer data और real data क्योंसा होता है जो floating point में होता है जो point के अंदर जैसे one one point one one point two तो यह क्या है real time data integer data क्योंसा होता है it consists of positive or negative whole value examples of integer data are four double two and three one two यह सारे क्या है integer data real data क्योंसा होता है it consists of value that have decimal point decimal point क्योंसा होता है इशारिये वाला ठीक है example of real time real type of data are fifteen point four यह point four यह आ जाए तो यह कहोंसे data की type होती है real time data उसके बाद आता है text data text data में हमारे पास क्या आता है text आता है text data consists of words, sentence and paragraph it may consist of alphabet, numeric digits and special characters the text data is normally stored as ASCII code format यह क्या है, American Standard Code for Information Interchange इस format में होता है इसके बारे में इन्शाला नेक्स लेक्चर में पढ़ेंगे कि यह क्या है, यह coding scheme है इस coding scheme के मताबक हम data को convert करते हैं इन्शाला नेक्स लेक्चर में यह पढ़ेंगे example of text data are मुहम्मद उमर देखें हम कोई भी student अपना नाम लिखता है तो वो जो नाम है, वो text लिखता है मुहम्मद उमर, कोई भी नाम है तो वो किस form में है, text form में है I love Pakistan है, यह number है Satellite Town है, Sargoda है जो भी इस तरह की text होता है जो हम test देते हैं school में जो test होता है, college में जो test होता है image data is represented by bit pattern bit क्या होता है, memory का सबसे चोटा unit the data is sent as continuous bit these bit are grouped into byte, 8 byte ठीक है, यह हमने फर्स चेप्टर में पढ़ा हुआ है bit क्या होता है, 0-1 और जब 8 bit मिल जाती है तो यह क्या बन जाता है, 1 byte बन जाएगा ठीक है, student, यह image data होता है हमारे पात, और इसी तरह audio data होता है audio data consists of music, speech or any other sound the audio data is in the form of continuous signals it is converted into digital form before entered into the computer देखें, student, जो आपको एक बात याद रखनी है कि जो हमारा computer है, यह हमेशे digital signals को ही understand करता है, यहां दूसरे लख़ज़ों में binary form में data को understand करता है हमारे पास किसी भी तरह का data है सबसे पहले हमने उसे binary form में convert करना है binary form कौन सी होती है, 01 की form 01 की form में convert करेंगे, तब भी computer उसे understand करेगा clear, student, आगी क्या है video data video data consists of motion pictures or movie films the movie films are made using video camera video data कौन सा होता है, जिसमें videos होगारा होती है तो इस तरह का data होता है, वो video data अपना है यह student आज का हमारा lecture खत्म होता है, यहां पर इस lecture में जो हमने question किया है, वो cover किया है, वो है what is data and different type of data इन्शाला नेक्स लेक्चर में मिलते हैं, तब तक अपना ख्यार रखिएगा, अलाफीस झालएगा यह झालएगा यह झालएगा